अंतराशी क्रिकेट में हर रोज नए रेकॉर्ड बनते हैं और तूटते हैं खिलाडी हर दिन नए मुकाम हासिल करते हैं आज कल के फटफट क्रिकेट के दौर में रेकॉर्ड की तो बारिश हर मैच में होती हैं लेकिन कुछ रेकॉर्ड बेहद ही खास होते हैं जैसे सचिन के शतकों का शतक, कुंबले का एक पारी में 10 विकेट लेना, ऐसे तमाम रेकॉर्ड से क्रिकेट का पन्ना भरा हुआ है, लेकिन एक रेकॉर्ड है जो हर क्रिकेटर के करियर में बेहदी एहम होता है और वो है कभी भी 0 पर आउट नहीं होना, आईए तो आपको हम 45 बंडे मैच के लिए, जिसकी 49 पारियों में उन्होंने 1174 रन बनाए हैं, इस दोरान उन्होंने 7 अर्दशतक भी जड़े हैं और उनका उच्चितम स्कोर 181 रन रा, रूडॉल्फ अपने एक दिवसी करियर में कभी 0 निपर आउट नहीं हो है, इस लिस्ट में एक और दक् स्कोर 97 रन रा, करस्टन भी अपने बंडे करियर में कभी 0 पर आउट नहीं हो है, भारती टीम के पूर्व खिलाड़ी और 1983 वर्ल्ड कप विजेता टीम के सदस यशपाल शर्मा का नाम भी सूची में शामिल है, उन्होंने 1978 से 1985 तक भारती टीम के लिए खेला, इस दोरान य 40 मैचों की 40 पारियों में 883 रन बनाए, जिसमें उनका सारवदे की स्कोर 89 रन रा, यशपाल ने अपने करियर में कुल 4 अर्दशतक लगाए और कभी 0 पर आउट नहीं हो है, स्कॉटलैंड की खिलाडी मैथ्यू क्रॉस ने 2014 से 2019 के बीच कुल 52 बंडे मुकाबले के लिए, कुल 48 पारियों में 1136 रन बनाए, इस दोरान 2 शतक और 5 अर्दशतक लगाए लेकिन कभी 0 पर आउट नहीं हो है, इस लिस्ट में पहले नंबर पर केपलर वेल्स का नाम आता है, जन्होंने ऑस्ट्रेलिया और दक्षिन अफ्रीका दोनों देशों के लिए क्रिकेट खेला, वेल्स सो से जादा बंडे मैच खेलने के बावजूद कभी 0 पर आउट नहीं हो है, 183 से 1994 के बीच केपलर वेल्स ने 109 मैचों की 105 पारियों में 33 67 रन बनाए, इस दोरान उन्होंने एक शतक लगाया और 20 सर्दशतक भी जाए, तो ये थे कुछ ऐसे खिलाडियों के नाम ज झाल झाल